Hello students, welcome to the channel online study with DK. मैं नीलम, जिनके साथ आप मैथ्स प्रैक्टिस पेपर्स कंप्लीट कर रहे हैं। अभी रीट, सीटेट और भी टेट एग्ज़ाम्स आपके आने वाले हैं, तो उन सभी के लिए ये मैथ्स के जो पेपर है, जो पैटर्न है, वो काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सभी न्यू नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, 240 अंकों की एक परीक्षा में किसी परीक्षार्थी ने बावन अंक अर्जित किए, पाई आलेख में इसका संगत कोण है। तो आपको इसे पाई आलेख वाले फॉर्मूले से कंप्लीट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फॉर्मूला क्या होता है, थीटा डिग्री में 360 और जो भी आपका दिया है अंक 240 और कितने प्राप्त किए हैं 52। तो आप इसे सिंपल सॉल्व कर सकते हैं, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, फोर से सेवन टाइम, फोर से नाइन टाइम, तो seven theta is equals to fifty two into nine होगा। Then theta is equals to fifty two into nine upon seven. आप इसे सॉल्व करेंगे, आपका आंसर होता है सेवेंटी एट डिग्री। आप यहाँ से देख सकते हैं कि क्वेश्चन में आपको पाई आलेख के थ्रू कंप्लीट करने को बोला गया था कि पाई आलेख से आपको इसे कंप्लीट करना है, तो हमने पाई आलेख का जो फॉर्मूला होता है उस फॉर्मूले का यूज करते हुए इसे सॉल्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पी का पी प्रतिशत थर्टी सिक्स हो तो पी बराबर है, मतलब आपको सीधा सीधा यहाँ पर का की जगह पर गुणा लगाना है। पी प्रतिशत है आपका कितना है थर्टी सिक्स। देखिए सिंपल किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है आप ये देख सकते हैं। का की जगह पर आपको गुणा का साइन लगाना होता है। प्रतिशत जो है, प्रतिशत को कभी भी दिया हो तो प्रतिशत को हटा के आप एक बटे सौ का गुणा कर दें। कितना है ये आपका है थर्टी सिक्स। पी और पी का गुणा करेंगे तो पी का स्क्वायर होगा, थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड होगा आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो पी बराबर होगा रूट में आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड मतलब प्लस माइनस आपका सिक्सटी। तो यदि आपके क्वेश्चन में सिर्फ सिक्सटी दिया है तो आप सिक्सटी यहाँ पर राइट आंसर लगाएंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन का पैटर्न किस तरह से होता है और ये बहुत ही बेसिक से बेसिक क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, two three five two is equals to two raise to the power x into three raise to the power y into seven raise to the power z, तब x plus y plus z का मान है। तो मतलब सीधा सीधा आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है आपको कि टू थ्री फाइव टू है, इसका यहाँ पर ये गुणनखंड के फॉर्म में दिया है, फैक्टर के फॉर्म में दिया है। तो आप क्या करेंगे यहाँ से, सबसे पहले हमारा काम होगा टू थ्री फाइव टू के हम फैक्टर निकालें, गुणनखंड निकालें। तो देखिए टू लास्ट में है तो आप टू से इसे डिवाइड कर सकते हैं। टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर अगेन यहाँ सिक्स लास्ट में है तो टू से फिर करेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर एट लास्ट में है तो फिर टू से करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू नाइन ज़ा एटीन, टू फोर ज़ा एट। अभी भी यहाँ फोर लास्ट में है, हम टू से ही करेंगे, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन। अब हम टू से नहीं कर सकते हैं, लास्ट में आपका सेवन। हम थ्री से चेक करते हैं। थ्री से चेक करने की कंडीशन क्या होती है, हमें सभी नंबर अंकों को जोड़ना होता है और अगर वो नंबर थ्री से डिविजिबल है तो सभी नंबर आपका, पूरा नंबर आपका तीन से डिविजिबल होगा। तो देखिए सात और चार ग्यारह और एक बारह, और बारह तीन के पहाड़े में आता है, तीन के टेबल में आता है, तो तीन चौक बारह, तीन नमा की सत्ताईस। अब सभी जानते हैं कि जो उनचास है, फोर्टी नाइन है, वो सेवन से कैंसिल हो जाता है, मतलब सेवन के टेबल में आता है। तो आप यहाँ से देखेंगे कि वन टू थ्री फोर, मतलब आया है यहाँ पर टू की पावर फोर, थ्री की पावर वन और सेवन की पावर है आपका टू। तो अब आपको करना क्या है यहाँ पर, x plus Y plus Z, तो x बराबर फोर हुआ, y बराबर वन हुआ, z बराबर टू हुआ। आप तीनों को जोड़ेंगे तो आपका आंसर कितना हो रहा है, सेवन। तो इस तरह से क्वेश्चंस आपको दे दिए जाते हैं, आपको गुणनखंड निकाल के सॉल्व करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सौ के समभाजकों की संख्या निकालना है। देखिए अब बात आ रही है भाजकों की, सौ के समभाजक क्या होंगे। तो आपको जब भी सम और विषम भाजक की बात आए तो आपको करना किस तरह से है। देखिए हम भाजक निकालने के लिए भी हमको गुणनखंड ही निकालने होते हैं और सम और विषम भाजक दोनों की मेथड आपकी अलग होती है। तो मैं आपको सम भाजक की बता देती हूँ और विषम भाजक की भी एक्सप्लेन करूँगी। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सौ के आपको गुणनखंड निकालने हैं, दो से फिफ्टी टाइम जाएगा, फिर दो से आपका ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से आपका फाइव वन जा फाइव होगा, मतलब आपकी टू की पावर टू हो रही है और फाइव की पावर टू हो रही है। तो देखिए हमें करना क्या होता है, यहाँ पर समभाजक निकालना है तो जो सम वाला नंबर है जिसकी पावर है उस पावर में आपको कुछ भी नहीं जोड़ना है, लेकिन जो विषम वाला नंबर है इसकी पावर टू है तो इस पावर में आपको एक जोड़ना है, लेकिन यदि ये भी विषम होता तो आप इसमें भी एक जोड़ देते। अब हमको करना क्या है यहाँ पर, अब आपको करना क्या है यहाँ पर, इन दोनों को जोड़ देना, मल्टीप्लाई कर देना, टू इंटू आपका थ्री मतलब आपके सिक्स। तो सौ के जो समभाजक होंगे वो कितने होंगे, छः होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले किसी घन में से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन काटे जा सकते हैं। तो आप यहाँ पर सीधी सी बात देख सकते हैं कि एक पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाला घन है जिसमें से तीन तीन सेंटीमीटर के घन कितने हैं आपको ये बताना है। तो सीधी सी बात कि जो आपका टोटल जो होता है उसमें आप छोटे घनों से डिवाइड करते हैं, तो तीन पंचे पंद्रह और घन है तो आपको क्यूब लगाना होगा। सीधा सा आपका क्वेश्चन है वन हंड्रेड फाइव। तो इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन जो होते हैं एग्जाम में हमें काफ़ी कंफ्यूज करते हैं और हम कई बार इन क्वेश्चंस को नहीं कर पाते हैं। तो आप प्रैक्टिस करेंगे तो सीखते जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number sixteen. Three raise to the power one thousand nine hundred eighty nine में सेवन से भाग देने पर शेषफल क्या होगा, आपको शेषफल बताना है। तो देखिए यहाँ पर आपको थ्री की पावर के टर्म में दी है, तो मैं आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ। जैसे कि मान लो थ्री की पावर वन है, आप सेवन से डिवाइड करते हैं तीन आपका शेष बचेगा। तीन की पावर दो मतलब नाइन, सेवन से डिवाइड करेंगे दो आपका यहाँ पर रिमाइंडर होगा। थ्री की पावर थ्री लेंगे ट्वेंटी सेवन अपॉन आप सेवन करेंगे तो आपका छः यहाँ पर रिमाइंडर होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि तीन की पावर हम किस टर्म में ले रहे हैं तो आपका सेवन से डिवाइड करने पर क्या-क्या रिमाइंडर शेषफल हो रहा है। क्या मैं one hundred nine, nine thousand, one thousand nine hundred eighty nine को इस तरह से लिख सकती हूँ, three hundred thirty one into six और प्लस आपका थ्री, जो कि आपकी थ्री की पावर है। अब यदि सिक्स से हम मल्टीप्लाई करते हैं और तीन आपका यहाँ पर रिमाइंडर हो रहा है तो थ्री की पावर थ्री मतलब आपका हो रहा है ट्वेंटी सेवन और आप डिवाइड लगाते हैं सेवन से तो आपको छः यहाँ पर रिमाइंडर शेष बचेगा। तो देखिए किस तरह से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। एक बहुभुज के अंतः कोणों का योग दो हज़ार एक सौ साठ, two thousand one hundred sixty है, तो बहुभुज की संख्या है। तो सबसे पहले तो बहुभुज के अंतः कोणों का योग लिखा गया है यहाँ पर। तो इसका जो फॉर्मूला होता है आपका, डायरेक्ट आप फॉर्मूला याद रखें इसका, एन माइनस टू इंटू आपका वन हंड्रेड एट्टी। अंतः कोणों का योग दिया गया है आपको दो हज़ार एक सौ साठ दिया है, इससे आप वन हंड्रेड एट्टी से इन्हें कैंसिल करें, N minus two is equals to दो हज़ार एक सौ साठ, एक सौ अस्सी से हम इसे कैंसिल करेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल और ये अठारह से आपका कैंसिल हो जाएगा ट्वेल्व टाइम। अब आपका है N minus two is equals to twelve, तो एन इज इक्वल्स टू आपका ट्वेल्व प्लस टू मतलब फोर्टीन। तो सिर्फ इसमें आपको यदि फॉर्मूला याद है N minus two into one hundred eighty अंतः कोणों का योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे छोटा ऋणोत्तर अभाज्य पूर्णांक है। देखिए ऋणोत्तर बोला गया है, इससे आपको कंफ्यूज नहीं है। अभाज्य पूर्णांक, हमेशा अभाज्य पूर्णांक आप याद रखें कि सबसे छोटा ऐसा नंबर जिसमें किसी भी नंबर से भाग नहीं जाता, सिर्फ वन से जाएगा या सेल्फ से जाएगा, तो वह आपका अभाज्य पूर्णांक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen, one one by two plus eleven one by two plus one hundred eleven one by two, one thousand one hundred eleven one by two equal है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को करने का मकसद आपका ये है कि या तो आप इसे पूरा सॉल्व करें, इसका मल्टीप्लाई करें फिर प्लस करें, या फिर एक छोटी सी मेथड अप्लाई करें। देखिए मेथड क्या है आपकी, जो आपके फ्रैक्शन में दिया है इन्हें आप प्लस में लिख लें, जो आपके होल नंबर दिए हैं उन्हें आप अलग लिख लें। देखिए वन प्लस इलेवन प्लस आपका वन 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 प्लस आपका वन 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 वन, फिर देन आपका जो भी आपका फ्रैक्शन में है आप उसे लिखें one by two plus one by two plus one by two, then आपका वन बाय टू। मतलब आप इस तरह से कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर one by two plus one by two one plus one by two और plus one by two one और वन आपका यहाँ पर होता है टू, और आप इन सभी को ऐड करेंगे तो आपका कितना होता है, देखिए one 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 one, देखेंगे फोर थ्री टू वन और प्लस आपका यहाँ पर टू हुआ, मतलब one two three six. Simple सा छोटा सा क्वेश्चन, आंसर आपका option number B. Last question, question number twenty देखते हैं। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। यदि सभी प्राकृतिक संख्याओं ए और बी के लिए ए स्टार बी आपकी ये इस तरह की इक्वेशन है, तो नाइन स्टार टेन के लिए क्या होगा? सीधा सीधा नाइन यहाँ रखें, टेन यहाँ रखें और नाइन की पावर टू प्लस टेन की power two minus nine into ten, nine और nine eighty one plus hundred minus nine hundred, nine hundred में से हंड्रेड आप माइनस करेंगे आपका कितना होता है सेवन हंड्रेड, और सेवन हंड्रेड प्लस आपका एटी वन हो जाएगा तो सेवन हंड्रेड एटी वन। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है नाइन्टी होगा, तो one hundred eighty one minus ninety आपका कितना होता है नाइन्टी वन, तो जो कि है आपका ऑप्शन नंबर सी में। तो आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट प्रैक्टिस पेपर लेकर के हम बहुत जल्द आएंगे। जैसा कि आप सभी की डिमांड है कि मैं प्रैक्टिस पेपर रेगुलर लेकर के आऊँ, तो मेरे क्वेश्चंस आपको रेगुलर ही मिलेंगे। आप सभी अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिएगा। जब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद, वंदे मातरम।